पूरे दिन आपको किन किन संगहशों से गुजरना पड़ेगा साथी किन उपाईयों को करके आप परिशानियों जे छुटकारा पा सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं हमारा ये खास चो आज का राशिफल मेश राशि प्रेम प्रसंग में प्रगार्ता आएगी विवा योगे लोगों को विवा से संबंधित शुप समचार मिलेगा दूर देश से किसी प्रियजन का शुप समचार मिलेगा उपाई आज श्री दक्षिन मुखी हनमान जी के दर्शन करें व्रिशब राशि जीवन साथी का सहयोग एवं सानिध्य मिलेगा प्रेम प्रसंग में आई दूरियां कम होंगी संतान पक्षु से शुप समचार मिलेगा पूजा आराधना में मन लगेगा उपाई आज माता लक्ष्मी जी की आराधना करें मिथुन राशी परिजनों के व्याभार से आपकी भावनाओं को ठेस लग सकती है प्रेम प्रसंग में अती भावुकता हानी कारक सिद्ध होगी संतान सुख में ब्रधी होने से मन प्रसंद रहेगा उपाई आज पंचु गव्य से स्नान करें करक राशी आज दिन की शुर्वात तनाप के साथ होगी कारिशेत्र में आपके द्वारा किये गए अच्छे कारियों कश्रे होई अन्य लेने का प्रयास करेगा जीवन साथी से अपेक्षित सहयोग एवं सानिध्धे ना मिलने से संबंधों में दूरियां बढ़ेंगी करक राथी से निकट्टा बढ़ेगी माता पिता से कोई अत्यंत शुप समचार मिलेगा उपाय श्री हन्वान जी को गुड़ और चूरमे का भूग लगाए कन्या राशी आज भाई बहनों से सहयोग एवं सानिध्धे प्राप्थ होने से अपार खुशी होगी किसी पुरानी रिष्टेदार के घराने से खुशियों का संचार होगा विवास संबंधी कारी में आई बाधा दूर होगी उपाय आज साफ सुथरे कपड़े पहने तुला राशी आज रिष्टों में गर्माहट बढ़ेगी किसी साथी का निकटतम वातावरन खुशी प्रदान करेगा परिवार में किसी प्रियर जन के कारण मांगलिक कारिक्रम संपन होगा उपाय आज ब्रेस्पति यंत्र की पूजा करे विश्यक राशी अध्यात्मिक व्यक्ति से मार्गदर्शन एवं सानिध्य प्राप्त होगा प्रेम संबंधों में आई दूरी समाप्त होगी संतान पक्षु से सहयोग मिलने से आत्मियता बढ़ेगी उपाय ओम नमापीम पितामबराय नमा मंत्र का 21 बार जाप करे मकर राशी किसी साथी के धोका देने की प्रबल संभावनाई है भावनात्मक लगाव से बचे परिवार में आपकी बातों का विरोध होगा उपाय ओम श्री नारायन सुर्ज सिंगाय नमा मंत्र का जाप 51 बार करे कुम्ब राशी प्रेम संबंध में आप अपने मनुभावों को व्यक्त करने में सफल होंगे इसके पश्टात आपके साथी का व्याभार सकारात्मक रहेगा आविवाहित लोगों को विवास से संबंधी कोईशुप समाचार मिलेगा उपाई आज साथ की सेवा दूद पिला करे मीन राशी प्रेम प्रसंग में सुख़च समय व्यातीत होगा संतान पक्ष से सहयोग एवं सानिध्य मिलेगा परिजन संग तीर्थ यात्रा अत्वाविदेश यात्रा पर जा सकते हैं मन में सकरात्मत विचारू में व्रधी होगी उपाई काले कुट्टे को रोटी दे जाहिर है आज के समय में बहुत से ऐसे लोग हैं जो राशी फल में विश्वास रखते हैं और उनकी राशी उनके लिए कारगर भी सामित होती है ऐसे लोगों के लिए हम रोजाना अपना ये शो लेकर आते ही ताकि वो अपनी दन्चारिया को जान सकें खेर आज के राशी फल में बस इतना ही देश दुनिया की तबाम खबरों की जानकारी के लिए बने रहे हैं से नियूस भारत के साथ हर कबर आपके साथ आपके हाथ